हेलो फ्रेंड्स, मैं akanksha G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम मध्य प्रदेश करंट अफेयर के नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे। ये वन लाइनर प्रश्न है, जब पूरा एक साल का करंट अफेयर मैंने इसमें कवर किया है और बहुत ही सरल भाषा में मैंने इनको क्वेश्चंस को आपको लिखा है। आप अगर वीडियो नहीं देख पाते हैं तो आप कहीं कुछ भी काम करते करते अगर मेरी ऑडियो भी सुनेंगे तो भी आपको ये क्वेश्चंस लर्न हो जाएंगे। तो आप इनको अच्छे से कीजिएगा और इसके पहले के पार्ट नहीं देखे हैं तो वो देखिएगा। साथ ही साथ अगर आप इसको इनकी पीडीएफ चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप या फेसबुक ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जहां मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगी और जिनकी लिंक मैं इनको आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन और सीरीज़ का 101 क्वेश्चन। मध्य प्रदेश के किस स्थान पर टूरिज्म रिसोर्ट बनाया जाएगा? कहाँ बनाया जाएगा? तो देवास जिले की उदयनगर तहसील में बनाया जाएगा। मध्य प्रदेश का टूरिज्म रिसोर्ट देवास जिले की उदयनगर तहसील में बनाया जाएगा। किन किन के सहयोग से बनाया जाएगा? Madhya Pradesh tourism board plus Mahindra club के सहयोग से बनाया जाएगा। नेक्स्ट है, टीटी टीकाकरण अभियान कब से कब तक चलाया गया? तो टीटी की टीकाकरण अभियान जो अगस्त 2019 में चलाया गया। टीटी टीकाकरण अभियान कब चलाया गया? अगस्त 2019 में। हाल ही में मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन बने हैं? लालजी टंडन बने हैं। इसके पहले ये बिहार के राज्यपाल थे और हमारी पहले राज्यपाल थी आनंदीबेन पटेल, जो कि अब उत्तर प्रदेश की राज्यपाल बन गई हैं। और आनंदीबेन पटेल गुजरात की पहली आ, महिला मुख्यमंत्री भी रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा काजू की खेती के लिए मध्य प्रदेश के कितने जिलों को चुना गया है? तो मध्य प्रदेश के चार जिलों को चुना गया है, छिंदवाड़ा, बैतूल, सिवनी और बालाघाट। छिंदवाड़ा, बैतूल, सिवनी और बालाघाट को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाजापुर की किस नदी पर वर्षा के जल को संग्रहित करने के लिए एक बांध का निर्माण किया? शाजापुर की किस नदी पर? तो ये किया है लखुंदर नदी पर। ये भी याद रखिएगा कि जो लखुंदर नदी है वो कहाँ है, लखुंदर नदी कहाँ पे है? तो लखुंदर नदी है शाजापुर में। शाजापुर में लखुंदर नदी है और वहाँ पे वर्षा के जल को संग्रहित करने के लिए एक बांध का निर्माण किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस नगरपालिका परिषद को अंतर्राष्ट्रीय मानक संस्थान का सर्टिफिकेट दिया है? तो बड़नगर नगरपालिका परिषद को दिया है। किस नगरपालिका परिषद को अंतर्राष्ट्रीय मानक संस्थान का सर्टिफिकेट दिया है? तो बड़नगर नगरपालिका परिषद को दिया है। नेक्स्ट है, ऐश्वर्य प्रताप सिंह कौन है? तो Aishwarya Pratap Singh junior world cup में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है राइफल शूटिंग में और ये जर्मनी में हुई थी। तो ऐश्वर्य प्रताप सिंह कौन है? तो ये शूटर हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, होमलेस फुटबॉल वर्ल्ड कप में भारत का प्रतिनिधित्व किस खिलाड़ी ने किया था? होमलेस फुटबॉल वर्ल्ड कप जो इंग्लैंड में आयोजित हुआ था, होमलेस फुटबॉल वर्ल्ड कप कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में हुआ था। और किस खिलाड़ी ने मध्य प्रदेश की जो भारत का प्रतिनिधित्व किया था? हर्षिका विश्वकर्मा ने किया था और ये छिंदवाड़ा की हैं। नेक्स्ट है, नेशनल लॉन टेनिस चैंपियनशिप में किस खिलाड़ी को रजत पदक जीता है? नेशनल लॉन टेनिस चैंपियनशिप में किस खिलाड़ी ने रजत पदक जीता है? तो जयांश जैन ने जीता है। किसने जीता है? जयांश जैन ने जीता है। ये उज्जैन के हैं और यह प्रतियोगिता देहरादून में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनजातीय संस्कृति संरक्षण के लिए कहाँ पर संस्कृति संदर्भों की स्थापना की जाएगी? तो डिंडोरी, श्योपुर और छिंदवाड़ा में की जाएगी। और ये किस किस जनजाति के लिए ये क्षेत्र हैं? बैगा, भारिया और सहरिया। पा भावना टोकेकर कौन है? भावना टोकेकर पावर लिफ्टर हैं। रूस में एशियन पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप हुई थी और इन्होंने वहाँ पे चार गोल्ड मेडल जीते हैं। भावना टोकेकर भोपाल की हैं, ये सैंतालीस साल की हैं और ये पावर लिफ्टर हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ ने विधानसभा में किस पुस्तक का विमोचन किया है? तो एक पुस्तक का विमोचन किया, पुस्तक का नाम है सोच बदलें जीवन बदलें। तो ये किसकी पुस्तक है? तो ये पुस्तक रवि सक्सेना ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर की तैराकी अकादमी खोलने का निर्णय लिया जा रहा है? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में पिपलियाना क्षेत्र में ये तैराकी अकादमी खोलने का निर्णय लिया जा रहा है। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। ऐसे ही और क्वेश्चंस के लिए आप मुझे फॉलो करते रहिएगा। मैं जल्दी ही ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके लिए लेके आऊँगी। एक वीडियो में पचास से सौ लाने की क्वेश्चन सोचूंगी ताकि आपका दस से पंद्रह दिन में एक हज़ार क्वेश्चन हो जाए। साथ ही साथ मैंने mppsc का क्रैश कोर्स चला रही हूँ, उसमें मैं केवल वही टॉपिक ला रही हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए और ऐसे क्वेश्चन जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि समय बहुत कम है, बहुत ही स्मार्ट स्ट्रेटजी बना के हमको पढ़ना होगा, वही पढ़ना होगा जो बिल्कुल आते ही हैं पेपर में। फालतू का इधर उधर के कुछ नहीं पढ़ना है, हमको सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है। और तो आप वो देखिएगा। साथ ही साथ संजीव मालवीय सर की एक टेस्ट जो सीरीज़ है जिसमें पच्चीस सौ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वो भी मैं आपके लिए लेके आई हूँ। तो उसके ही मैं तीन टेस्ट आपके लिए ला चुकी हूँ, तो उसके लिए भी आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसकी पीडीएफ के लिए आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जहाँ मैं आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड करा दूँगी। वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। Okay friends, thank you.